Delhi Police की क्राइम ब्रांच को एक बड़ी सफलता हासिल की है। उनतीस अक्टूबर को एक वीडियो वायरल होने के बाद ये कामयाबी हासिल की। वायरल वीडियो में एक लड़का फॉर्च्यूनर गाड़ी में तमंचा लहराता हुआ सड़कों पर दिखाई देता है। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच आनन फानन में उस लड़के के साथ वाले लोगों की गिरफ्तारी की और लड़का दिल्ली पुलिस की पकड़ से फरार चल रहा था। यह लड़का है प्रिंस तेवतिया, जो लॉरेंस बिश्नोई के साथ मिलकर एक गैंग बनाना है। प्रिंस तेवतिया नाम का यह शख्स अपना अपना खौफ कायम करने के लिए लॉरेंस बिश्नोई के साथ एक बड़ी गैंग बनाता है, जिसकी पकड़ दिल्ली पुलिस के क्राइम ब्रांच के द्वारा छावला से की जाती है। आपको बता दें, special commissioner police crime branch Ravinder Singh Yadav ने जनतंत्र टीवी की संवाददाता अफशा खान से बातचीत की है। क्या कुछ कहना उनका, सुनिए।
बता दूं आपको, दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच को एक बड़ी सफलता हासिल होती है। दिखाना चाहूंगी तस्वीरों में आपको प्रिंस तेवतिया यानी कि उभरता हुआ गैंगस्टर प्रिंस तेवतिया को दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने डीसीपी रोहित मीना के संदर्भ में गिरफ्तार कर लिया है। तस्वीरों के माध्यम से जनतंत्र टीवी पर ताज़ा तस्वीरें आप देख सकते हैं किस प्रकार से प्रिंस तेवतिया को, जो कि डायरेक्ट लॉरेंस बिश्नोई के साथ में गैंग बनाकर एक गैंगस्टर का एक बड़ा नाम खड़ा करना चाहता था, अपना जो है पूरा एक, एक अपना वर्चस्व कायम करना चाहता था। यानी कहा जाए तो प्रिंस तेवतिया को दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच ने गिरफ्तार कर लिया है। डीसीपी रोहित मीना और एसीपी नरेश के नेतृत्व में इस तमाम कार्रवाई को अंजाम दिया जाता है और यहाँ प्रिंस तेवतिया को गिरफ्तार कर लिया जाता है। दिल्ली से जनतंत्र टीवी के लिए अफशा खान। आपको बता दें, प्रिंस तेवतिया की गिरफ्तारी की जाती है जो कि खूंखार अपराधी है। सर, तमाम मामला आपके द्वारा समझना चाहूँगी।
देखो, इस टीम ने बेहतरीन काम किया है। ये बहुत दिन से वांटेड था और बहुत दिन से ये अपनी पोजीशंस बदल रहा था। तो आखिरकार हमें जब मैं इसमें सफलता मिली तो बहुत बड़ी सफलता है, क्योंकि नौ वेपन मिले हैं, इकतीस उसमें अम्यूनिशन है और ये काफ़ी सारी वारदातों को अंजाम देने की प्रयास में था, जिसमें न केवल रोहित चौधरी, उसके गुर्गे और जो जेल में जिसने इसके ऊपर वार किया था, सभी को एलिमिनेट करने की और अपना साउथ दिल्ली में वर्चस्व बनाने के प्रयास में था। तो ये इस इस लिहाज से काफ़ी महत्वपूर्ण कैच।
सर, इसके पास से इतने बड़े जखीरा का मिलना और जखीरा के मतलब मिलने के कारण कहीं ना कहीं क्या महसूस होता है, किसी वारदात को अंजाम देने जा रहा था क्या ये?
बिल्कुल, जैसा मैंने कहा, ये अपने राइवल्स को डराना, एलिमिनेट करना और अपना वर्चस्व बनाने के लिए ये सारा जखीरा इकट्ठा कर रहा था।
सर, बढ़ते युवाओं के अंदर जिस तरह से क्रेज चल रहा है गैंगस्टर बनने का, क्या कहना चाहेंगे आप?
ये बहुत ही ख़तरनाक क्रेज़ है और इसको हमें अंकुश लगाने की आवश्यकता है। और मैं मीडिया को भी आपसे माध्यम से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि लोगों को आगाह किया जाए कि इसका परिणाम अच्छा नहीं है। थोड़े दिन के ग्लैमर के लिए अपना पूरा जीवन बर्बाद करना, पूरे परिवार को परेशान करना, ये बिल्कुल ठीक नहीं है।
Thank you so much sir. तो देखिए, आप सुन रहे थे क्राइम ब्रांच ऑफिसर यानी कि special commissioner of police Ravinder Singh Yadav को जो कि बताते नजर आए किस प्रकार से आज प्रिंस तेवतिया की पकड़ कर ली जाती है। और चूंकि आपको बता दें कि जिस प्रकार से युवाओं में क्रेज़ बढ़ता जा रहा है यहाँ गैंगस्टर्स के लिए, तो इसके लिए खुद स्पेशल क्राइम ब्रांच यानी स्पेशल सीपी क्राइम ब्रांच जो है मीडिया से भी गुहार लगाते नजर आए कि युवाओं में बढ़ते हुए इस प्रकार के क्रेज़ को दूर किया जाए। दिल्ली से जनतंत्र टीवी के लिए अफशा खान।